हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल lets study India में। और आज हम लोग पढ़ेंगे फ़र्स्ट सेमेस्टर में एक नया टॉपिक जिसका नाम है hydrogen bonding. तो देखिए, hydrogen bonding का यूज़ हमें ऑर्गेनिक chemistry, इनऑर्गेनिक chemistry हर जगह पे होने वाला है। कहीं ना कहीं हम लोग क्या करते हैं, किसी कंपाउंड का, जैसे ऑर्गेनिक कंपाउंड कोई है तो उसके बॉइलिंग पॉइंट्स को बताने के लिए या सॉल्युबिलिटी को डिफाइन करने के लिए hydrogen bonding कहीं कहीं यूज़ होता है, क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट, सॉल्युबिलिटी, ये सब चीज़ें कभी ना कभी क्या होते हैं, किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड के hydrogen bonding पे भी डिपेंड करती है। इनऑर्गेनिक chemistry में भी इससे कई सारे क्या है, यूज़ आने वाले हैं कहीं ना कहीं। तो ये हमारा क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है hydrogen bonding. आप लोगों का इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक कई जगह पे क्या होगा, इसका एप्लीकेशन या इसका यूज़ कहीं ना कहीं दिख जाएगा मॉलिक्यूल के इंट्रैक्शन को समझने के लिए। तो hydrogen bonding होता क्या है, तो आइए पहले इसका डिफिनीशन हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए बात करेंगे hydrogen bonding की। तो यहाँ पहला चीज़ क्या लिखा हुआ है, हाइड्रोजन। तो कहीं ना कहीं बॉन्ड में एक एटम हाइड्रोजन का होने वाला है। तो पहली चीज़ है क्या कि ये देखिए एटॉम, एटॉमिक बॉन्ड नहीं है, ऐसा बॉन्ड नहीं है जो क्या होता है एटम के बीच फॉर्म नहीं होता। ये क्या है, मॉलिक्यूलर बॉन्ड है, यानी दो मॉलिक्यूल्स के बीच में ये एक तरह का क्या होता है, फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन होता है, जो कि कोवालेंट बॉन्ड या आयनिक बॉन्ड से क्या है, वीक इंट्रैक्शन है। और ये दो हमारे कैसे मॉलिक्यूल होने चाहिए, ऐसे मॉलिक्यूल जो हाइड्रोजन कंटेनिंग हो और पोलर नेचर के हों, उनके बीच में क्या होता है कि फोर्स ऑफ इंट्रैक्शन होता है, उसी इंट्रैक्शन को बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड। तो इसके कई सारे देखिए कंडीशन है कि किस तरह का अट्रैक्शन होना चाहिए, उस मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन के अलावा और कौन से एटम प्रेजेंट होने चाहिए। तो आइए पहले इसको हम लोग देख लेते हैं डिफिनीशन इसका। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है hydrogen bonding is refer to formation of hydrogen bond. इसे hydrogen bonding जहां होता है उस बॉन्ड को क्या बोलते हैं, hydrogen bond, which are special class of attractive intermolecular force that due to the dipole dipole interaction between hydrogen atom is bonded to highly electronegative atom। ठीक, और उस highly electronegative atom के साथ क्या होना चाहिए, हाइड्रोजन। यहाँ पर गिवन है आप लोग का विजिनिटी ऑफ हाइड्रोजन एटम। तो हाइड्रोजन जब किसी इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम के साथ अटैच हो तो वहां पर देखेंगे हम लोग कि जो इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है वो अपने तरफ क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को, जो भी बॉन्ड में शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है उसे अपने तरफ अट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से मॉलिक्यूल क्या हो, होता है, पोलर नेचर का हो जाता है। अब वो पोलर मॉलिक्यूल किसी अनदर पोलर मॉलिक्यूल को जब इंटरेक्ट करेगा उसमें भी क्या होगा, वही same condition, hydrogen electronegative atom वाले को वाले मॉलिक्यूल क्या करेगा, ये वाला मॉलिक्यूल जब इंटरेक्ट करेगा तो उस इंटरेक्शन को बोलते हैं hydrogen bonding. तो यहाँ पर हम लोग पहले एग्जाम्पल लेके समझेंगे तो ज़्यादा यहाँ पे क्या होगा, चीज़ें क्लियर होंगी। तो आइए हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं पहले वाटर का, जहाँ पे hydrogen bonding पाया जाता है। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है hydrogen bonding के लिए एग्जाम्पल वाटर मॉलिक्यूल का।
तो जैसे हम लोग एग्जांपल ले लेते हैं वाटर का, H2O। तो वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में जो एटम्स हैं, सारे एटम के बीच में क्या है, कोवैलेंट बॉन्डिंग है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन एटम हाइड्रोजन के साथ इस तरीके से क्या करता है, कोवैलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। हमें पता है ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, आउटर सेल में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसमें से दो बॉन्ड में चले जाते हैं और दो इलेक्ट्रॉन इसके पास क्या है, नॉन बॉन्डिंग वाले, जिसे बोलते हैं हम लोग लोन पेयर। अब हमको पता ये चीज भी है कि ऑक्सीजन क्या है, हाइड्रोजन के कंपेयर में ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है इस कोवैलेंट बॉन्ड के अंदर। तो ऑक्सीजन का टेंडेंसी क्या होगा, अपने तरफ क्या करेगा, जो भी शेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे बॉन्ड में उसे अपने तरफ अट्रैक्ट करेगा, विड्रॉ करेगा, जिसकी वजह से ऑक्सीजन पे क्या होता है, पार्शियल चार्ज जनरेट हो जाता है। <clears throat> यहाँ पे देख लीजिए ऑक्सीजन क्या होगा, पार्शियल निगेटिव, और हाइड्रोजन पे आ जाता है पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, अपने तरफ विड्रॉ कर रहा है। तो ये मॉलिक्यूल कैसा बन गया, पोलर नेचर का, यानी इसके अंदर क्या हो गए, डाइपोल क्रिएट हो गया। इससे पहले हम लोग पढ़ चुके हैं डाइपोल मोमेंट के बारे में। तो ये क्या होता है, यहाँ पे बॉन्ड मोमेंट, यहाँ भी बॉन्ड मोमेंट, यानी बॉन्ड कैसा है, पोलर नेचर का। कहने का मतलब जब हम लोग वाटर के जब ढेर सारे मॉलिक्यूल को एक साथ देखेंगे तो एक मॉलिक्यूल इस तरह का दिखेगा। अब दूसरा मॉलिक्यूल क्या करेगा, वो इसके साथ इंटरेक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि जैसे मान लीजिए एक और मॉलिक्यूल मैं वाटर का ले लिया H2O, इसमें भी सेम कंडीशन होगा, यहां भी कंडीशन क्या होगा, सेम, क्योंकि ये ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, इस पे partial positive, sorry partial negative charge, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या हुआ है, इसके तरफ शिफ्ट हो रहा है हाइड्रोजन से, तो ये इलेक्ट्रॉन खींच लिया निगेटिव, ये दोनों क्या बन जाएंगे, पॉजिटिवली चार्ज। अब ये पोलर वाटर मॉलिक्यूल, अब ये दूसरे पोलर वाटर मॉलिक्यूल के कांटेक्ट में जब आएगा तो ये इन दोनों में क्या होता है, एक इंटरेक्शन होता है। इसी इंटरेक्शन को हम लोग क्या बोलते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड। तो हाइड्रोजन बॉन्ड ये है हमारा हाइड्रोजन बॉन्ड है। तो कहने का मतलब क्या मिला यहाँ पे कि एक पोलर मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन दूसरे पोलर मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम के साथ जब इंटरेक्ट करता है तो उस इंटरेक्शन को क्या बोल रहे हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड बोल रहे हैं। तो ये एक तरह का मॉलिक्यूलर बॉन्ड है, एटम के बीच में नहीं फॉर्म हो रहा है, किसी एक मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन फिर किसी एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीजन, ठीक है। तो जब एटम जो है वो क्या है, मॉलिक्यूल के अंदर इन्वॉल्व है, ऐसा नहीं है कि फ्रीली हाइड्रो ऑक्सीजन आए या फ्रीली हाइड्रोजन आए तो उस इंटरेक्शन से हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बन पाएगा। तो ये चीज़ हमें ध्यान देना है। अब जो बात होती है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी वाले एटम की, तो हाइड्रोजन तो है ही, हाइड्रोजन तो रहना ही है इस बॉन्ड में। अब इलेक्ट्रोनिगेटिवली वाला जो एटम है, इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, वो कौन सा एटम होना चाहिए? तो एटम के लिए हम लोग जब जानते हैं इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का अगर ऑर्डर देखें कौन सा एटम सबसे अधिक इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है और कौन सा सबसे कम इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, तो इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम जो है वो क्या होना चाहिए, बहुत हाईली इलेक्ट्रोनिगेटिव होना चाहिए। जैसे हम लोग देखते हैं फ्लोरीन, ठीक है, oxygen, nitrogen, chlorine, bromine, iodine, carbon, sulphur, phosphorus और हाइड्रोजन। तो ये हमारे क्या है, एटम के इलेक्ट्रोनिगेटिविटी के ऑर्डर हैं। जैसे यहाँ पे देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है फ्लोरीन, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन, उसके बाद क्या होते हैं, तीनों हैलोजन्स आते हैं जिसका ऑर्डर ये है। फिर उसके बाद क्या है, कार्बन, सल्फर, फास्फोरस और हाइड्रोजन आता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये सभी एटम क्या करेंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड में इन्वॉल्व नहीं होंगे, केवल और केवल हमारे हाइड्रोजन बॉन्ड में इन्वॉल्व होने वाले एटम क्या है, यही तीनों हैं, highly electronegative, highly electronegative types के ये सारे क्या हैं, एटम्स हैं। केवल और केवल एफ ओ एन हमें याद कर लेना है, एफ ओ एन मतलब फोन, ठीक। तो हम याद कर लेंगे किसी मॉलिक्यूल के अंदर हाइड्रोजन के साथ अगर फ्लोरीन है या ऑक्सीजन है या नाइट्रोजन है तो वो दूसरे मॉलिक्यूल को के हाइड्रोजन को, ठीक है, जो इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम से खुद बॉन्डेड है उसे क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो हाइड्रोजन बॉन्ड की में जो इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है इन तीनों में से कोई एक होना चाहिए, और कोई केस नहीं बनता यहाँ पे देखा गया था, ठीक। तो ये हमारे क्या है, तीनों इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है। अब इसमें भी ऑर्डर हमें दिख ही रहा है, सबसे इलेक्ट्रोनिगेटिव है फ्लोरीन, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन। तो ये तो हमारा केस था वाटर का। अब इससे हम लोग क्या कर लिए, hydrogen bonding को यहाँ पे अच्छे से समझ लिए, अब इसमें कोई दिक्कत है नहीं। अब आते हैं हम लोग कुछ और चीज़ों को देखते हैं यहाँ पे कि जो hydrogen bonding है वो किन किन चीज़ों को अफेक्ट करता है। तो आइए देखते हैं हम लोग <clears throat> next. अब यहाँ देखिए हाइड्रोजन बॉन्ड वाटर के लिए ये डायग्राम में दिया गया है, पूरा थ्री डायमेंशनल डायग्राम। ऑक्सीजन को पूरे तरह से क्या है, एटॉमिक फॉर्म में दिखाया गया है, ये हाइड्रोजन है, ठीक। और यहाँ पे देख लीजिए इंटरेक्शन क्या हो रहा है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन को इंटरेक्ट कर रहा है। इस तरह से क्या होगा, पूरा ये नेटवर्क बना रहेगा, सारे ऑक्सीजन सारे हाइड्रोजन क्या करेंगे, अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। कहने का मतलब एक वाटर का जो मॉलिक्यूल है उसके साथ क्या हो, इधर से इधर से इधर से चारों तरफ से क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड वो बना सकता है, क्योंकि ये दोनों हाइड्रोजन भी फ्री हैं, किसी ऑक्सीजन को अट्रैक्ट करेंगे, ये ऑक्सीजन फ्री है, इस हाइड्रोजन को अट्रैक्ट करेगा, तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड क्या होता है, इस तरह से फॉर्म होता है। ये हमारा थ्री डी टाइप का डायग्राम है जिसे हम लोग देख सकते हैं। अब ये जो पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज है ये तो पता होगा, इसे क्या बोलते हैं, पार्शियल चार्ज। पार्शियल चार्ज का मतलब जब कोई एटम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को केवल अपनी तरफ विड्रॉ करता है, न कि पूरी तरह से इलेक्ट्रॉन को लेके बॉन्ड को ब्रेक करके चला गया, तब तो क्या होगा, कंप्लीट चार्ज डेवलप होता है। पार्शियल चार्ज वहीं डेवलप होगा जहां पे क्या होगा, electron towards the electronegative atom, और जिसके तरफ होगा उस पर क्या होगा, निगेटिव, जिसके तरफ नहीं होगा उसके तरफ आएगा क्या होगा, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। ये तो हमें पता होना चाहिए।
अब बात करते हैं कंडीशन फॉर hydrogen bonding. तो कौन-कौन से कंडीशन होने चाहिए, तो ये तो बात हम लोगों ने पहले कर चुका है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए कंडीशन दिया हुआ है, the molecule must be contain highly electronegative atom such as fluorine, oxygen and nitrogen. अब उसके बाद the higher electronegative atom more polarise the molecule. अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी तो पोलराइजेशन ज्यादा होगा, क्योंकि उसके पहले हम लोग पढ़ चुके हैं पोलराइजेशन और पोलराइजिंग पावर के बारे में। तो पोलराइजेशन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जैसे हमारे पास हाइड्रोजन फ्लोराइड है और हाइड्रोजन क्लोराइड है, या मैं ले लेता हूं क्लोरीन को हटाइए क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड तो बनाएगा नहीं, ठीक। मैं ले लेता हूं यहां पे केस वाटर का H2O, और एक मैं ले लेता हूं जिसमें नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्डेड है, अमोनिया ले लेते हैं। अब यहां पे देखिए तीनों इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम्स हैं। अब ये क्या बोल रहा है कि जितना ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी होगा उतना अधिक क्या होगा, पोलराइजेशन होगा मॉलिक्यूल्स का। और पोलराइजेशन होने से होता क्या है कि जो पार्शियल चार्ज का जो, ठीक है, आ, पोलर, जो पोलरिटी होती है बॉन्ड की या चार्ज में जो डिफरेंस होगा वो क्या होगा, उतना ज्यादा होगा। कहने का मतलब ये fluorine is a more electronegative than oxygen, oxygen is more electronegative than nitrogen. तो फ्लोरीन क्या करेगा, ज्यादा अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा, तो ये ज्यादा निगेटिव चार्ज, ज्यादा पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा। इस केस में क्या है कि ऑक्सीजन है तो फ्लोरीन से इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, थोड़ी कम है। तो अगर इस बॉन्ड के पोलरिटी की बात करेंगे तो इसके कंपेयर में ये कम पोलर होगा, यानी निगेटिव चार्ज कम होगा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे भी चार्ज का मतलब जो, आ, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस होगा वो क्या होगा, कम होगा। और यहाँ पे क्या होगा, इसके कंपेयर में कम होगा, नाइट्रोजन क्या है, ऑक्सीजन से भी कम इलेक्ट्रोनिगेटिव है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो एच एफ बॉन्ड है is more polar than O H bond than N H bond. तो ये चीज जितना ज्यादा पोलरिटी रहेगी उतना अधिक क्या होगा, अच्छा हाइड्रोजन बॉन्ड वो फॉर्म करेगा। तो अगर मैं एच एफ के हाइड्रोजन बॉन्ड की बात करूं तो ये हाइड्रोजन बॉन्ड क्या है, वाटर के कंपेयर में स्ट्रांग है। अमोनिया में हाइड्रोजन बॉन्ड जो बनेगा वो वाटर के कंपेयर में थोड़ा सा वीक हो जाएगा। अब देखिए सेकेंड फैक्टर यहाँ पे दिया हुआ है condition, the size of electronegative atom should be small, the smaller size is greater electrostatic attraction. तो यहाँ पे साइज का भी फैक्टर देख लेते हैं। फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में पता है कि फ्लोरीन का साइज क्या है, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से छोटा भी है, तो साइज भी छोटी है, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी क्या है, ज्यादा है। तो साइज छोटी होगी उतना अधिक क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को इजिली पोलराइज करेगा, क्योंकि उसका जो पॉजिटिव चार्ज, जिसे हम लोग पढ़ते हैं ना इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, तो वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, साइज पे कहीं ना कहीं डिपेंड करती हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने की जो कैपेसिटी होगी, जितना स्मॉल साइज होगा इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम का उतना ज़्यादा होता है, क्योंकि स्मॉल साइज वाले एटम का जो न्यूक्लियस क्या होता है, ज़्यादा इफेक्टिव होगा, तो क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्लाउड वहाँ पे कम होंगे, तो इलेक्ट्रॉन क्लाउड कम होंगे तो दूसरे इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट ज़्यादा करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्लाउड बढ़ने से क्या होता है, रिपल्सन बढ़ जाता है। तो इस फ्लोरीन का साइज क्या ऑक्सीजन और नाइट्रोजन कंपेयर में स्मॉल है, इसकी वजह से इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी इसकी क्या होगी, ज़्यादा होगी, या अट्रैक्ट ज़्यादा करेगा दूसरे वाले पोलर मॉलिक्यूल्स को। तो यहाँ पे ये भी ध्यान दीजिएगा, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी तो होनी चाहिए और साइज भी क्या होना चाहिए, स्मॉल होना चाहिए, जो कि फ्लोरीन के अंदर दोनों है। इन तीनों में अगर देखा जाए तो, तो कंडीशन यहाँ पे दो ही है, एक हमारा दो कंडीशन यहाँ पे ध्यान रहे, एक इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का और दूसरा क्या होता है, साइज का। अब बात करते हैं effect of hydrogen bonding on melting point, boiling point and solubility. तो देखिए कहीं ना कहीं जब ऑर्गेनिक chemistry हम लोग पढ़ेंगे तो ऑर्गेनिक chemistry में बहुत सारी बॉइलिंग पॉइंट जो है मॉलिक्यूल्स के बीच में बॉइलिंग पॉइंट जो होता है, या किसी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का वाटर में जो सॉल्युबिलिटी होता है, वो सारी चीज़ें क्या होती हैं, कहीं ना कहीं डिपेंड करती हैं hydrogen bonding पे। तो वहाँ बहुत ज़्यादा ये काम आने वाला है, ये वाला आप लोगों का फैक्टर। तो hydrogen bonding का effect melting point, boiling point और सॉल्युबिलिटी पे क्या होता है, इसको आइए देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों का दिया हुआ है halo usually the high boiling point hydrogen fluoride among the halogen due to the existence of hydrogen bonding. जैसे अगर मैं बात करूं एच एफ का या वाटर मॉलिक्यूल का या अमोनिया का, तो अगर हम लोग देखेंगे कि हाइड्रोजन फ्लोराइड के मॉलिक्यूल्स में क्या है कि वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच में जो अट्रैक्शन है हाइड्रोजन बॉन्ड का वो स्ट्रांग है, और एच एफ का जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो भी क्या होगा, वाटर कंपेयर में वो ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आप लोगों का बताया गया है कि boiling point of hydrogen fluoride, ठीक, among the halogens acids is due to existence of hydrogen bonding. तो अगर मैं बात करूं बॉइलिंग पॉइंट का, ऐसे मैंने ले लिया H F, H C L, H B R और एच आई, ठीक। तो सारे हैलोजन्स एसिड में सब क्या है, हैलोजन एसिड है, hydrogen fluoride, hydrogen chloride, hydrogen bromide और हाइड्रोजन आयोडाइड। तो इन सारे हैलोजन एसिड्स के अंदर अगर देखा जाए तो जो बॉइलिंग पॉइंट होता है इसका वो सबसे ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि यह हाइड्रोजन बॉन्ड भी फॉर्म कर सकता है, यानी ये सब सारे मॉलिक्यूल्स में केवल और केवल क्या होगा, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होगा। पोलरिटी तो इसमें भी जनरेट होगी, इसमें भी होगी, इसमें भी होगी, धीरे धीरे पोलरिटी भी क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो ये सारे मॉलिक्यूल दूसरे अपने वाले मॉलिक्यूल के साथ इंटरेक्ट होंगे, कैसे, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन के थ्रू, लेकिन इसके के अंदर क्या है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन कैसा है, hydrogen bonding वाला डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है। यानी डायपोल डायपोल इंटरेक्शन तो है ही, लेकिन hydrogen bonding क्या कर रहा है, ये बना सकता है, जिसकी वजह से इसकी बॉइलिंग पॉइंट इन सारे कंपेयर में ज़्यादा होगा। तो बॉइलिंग पॉइंट का जो फैक्टर है वो कहीं ना कहीं हाइड्रोजन बॉन्ड पे डिपेंड कर रहा है। सेकेंड दिया हुआ है water is a liquid whereas H two S, H two S C, H two T E are gases. अब हम लोग अगर बात करेंगे ऑक्सीजन वाले ग्रुप की, तो ऑक्सीजन वाले ग्रुप में कौन कौन से एटम आते हैं कि ऑक्सीजन में आता है ऑक्सीजन, सल्फर, Se और T और PO भी एक आता है। तो अब ये सब के अगर मॉलिक्यूल को बनाया जाए तो ऑक्सीजन के साथ जब हाइड्रोजन कंबाइंड होता है तो ये तो बनाता है वाटर, ये क्या बनाएगा H two O, ये बनाएगा H two S, इसके साथ बनेगा H two S E, इसके साथ बनाएगा हाइड्रोजन H two T E और इसके साथ बनाएगा H two, या तो इसको हटा देते हैं, इसका कोई खास यूज नहीं आता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हाइड्रोजन क्या कर रहा है, इन सभी एटम के साथ कंबाइंड होकर इस तरह का मॉलिक्यूल फॉर्म कर रहा है। लेकिन यहाँ पर बात करेंगे कि ये वाला जो हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन है वाटर, वाटर ही क्या होता है, केवल और केवल लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, जबकि हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक है, हाइड्रोजन के साथ जो सेलेनियम है और टेलेनियम है, ये सब क्या करते हैं, ये सब गैसियस फॉर्म में ही एग्जिस्ट कर पाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हाइड्रोजन वाला मॉलिक्यूल ही ऑक्सीजन के साथ जब कंबाइंड होकर वाटर फॉर्म करेगा तो H two O जो बनता है यही क्या है, केवल और केवल यही गैस और लिक्विड दोनों फॉर्म में एग्जिस्ट करता है ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्ड। तो यहाँ पे कोई हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है, यहाँ हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं, यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है, इसीलिए देखा गया कि केवल और केवल इन सारे केसेस में जो वाटर है वही क्या है, लिक्विड लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट कर पाता है। तो आप लोगों का ये सेकेंड फैक्टर यहाँ पे गिवन है कि वाटर is a liquid, जबकि इन सभी में क्या है, ये सारे के सारे गैस हैं। और इसका रीजन क्या है, ये हम लोग ऑर्डिनरी टेम्परेचर बात करते हैं, ठीक है। एक हम लोग नॉर्मल टेम्परेचर पर जब देखेंगे तो H two S, H two T, H two S C सभी के सभी क्या है, गैसियस फॉर्म में ही केवल रहते हैं। लेकिन वाटर उसी टेम्परेचर पे क्या होता है, लिक्विड फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है। तो वाटर हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण ऐसा होता है। तो ये चीज ध्यान दीजिएगा, ठीक। अब हमारे देखिए थर्ड फैक्टर दिया है कि अमोनिया का boiling point phosphorus tri hydrogen यानी पी एस थ्री से क्या है, ज्यादा होता है, बस because of hydrogen bonding, क्योंकि अमोनिया के मॉलिक्यूल्स में हाइड्रोजन बॉन्ड है, नाइट्रोजन हाइड्रोजन के साथ क्या कर रहा है, इस तरीके से पार्शियल निगेटिव पार्शियल पॉजिटिव, ठीक। दूसरा अमोनिया अगर यहाँ पे मैं ले लूँ तो यहाँ पे क्या करता है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन इजिली इसके साथ कर सकता है। ये दूसरे वाले, ठीक, अमोनिया है, यहाँ पे क्या होगा, निगेटिव पॉजिटिव चार्ज जनरेट होगा, इसके साथ क्या होगा, एच बॉन्ड बनेगा। तो अमोनिया अमोनिया के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड रहेगा, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट क्या है, ज़्यादा है, क्योंकि जब हाइड्रोजन बॉन्ड मॉलिक्यूल्स के बीच में फॉर्म हो गया तो अब उसको ब्रेक करने के लिए क्या होना चाहिए, अधिक टेम्परेचर चाहिए। जबकि पी एच थ्री इन सब में क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बन पाता, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, कम है। ऐसा इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि ये दोनों क्या है, एक ही ग्रुप के हैं। जैसे ऑक्सीजन वाले और जैसे मैंने हाइड्रोजन का जो दिखाया था इसके पहले वाले डायग्राम में यहाँ पे, तो ये सभी के सभी क्या थे, एक ही ग्रुप के मॉलिक्यूल्स थे, ठीक। तो यहाँ बात हो गई। इस तरह अगर मैं दूसरे ग्रुप में लूँ नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन का, फिर नाइट्रोजन के नीचे क्या आता है, फास्फोरस आता है, तो वो भी हाइड्रोजन के साथ ही मॉलिक्यूल बनाता है, लेकिन वो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं फॉर्म कर सकता। नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन जो अमोनिया बना रहा है वो हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म कर सकता है। अब यहाँ देखिए बात करते हैं हम लोग कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। Ethanol has higher boiling point, ठीक है, देन डाई एथिल ईथर। तो जब भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में hydrogen bonding का कंपेयर करेंगे, जैसे मैंने दो ऑर्गेनिक कंपाउंड ले लिया और उसमें बताना है किसमें हाइड्रोजन बॉन्ड है किसमें हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है, या किसका बॉइलिंग पॉइंट कम है किसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, तो वहाँ पे पहले हम लोग देखेंगे कंपेरेबल मोलर मास है कि नहीं इसका। तो यहाँ पे देखिए गिवन है आप लोगों का कि डाई एथिल ईथर, ठीक, डाई एथिल ईथर और ethanol has a higher boiling point than diethyl ether. तो यहाँ पे एक चीज ध्यान दीजिएगा, पहले इथेनॉल, तो इथेनॉल का मतलब क्या होता है, C H three C H two O H. अब इसी के कंपेयर का मैं कोई ईथर लूं तो ईथर का मतलब क्या होता है कि बीच में ऑक्सीजन और दोनों तरफ क्या हो, एल्काइल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट हो। तो ये आप लोगों को क्या बन गया, ईथर। तो ये बन गया डाई एथेनॉल या एथिल अल्कोहल, ठीक है, एथेनॉल, और ये बन गया डाई, देखिए यहाँ पे एथिल इथर नहीं हो गया, क्या होगा, डाई मेथिल ईथर, क्योंकि ये क्या है, दोनों के दोनों क्या है, मेथिल ग्रुप है ना, डाई मेथिल ईथर, ठीक, क्योंकि मेथिल। अब यहाँ पे देखिए ये दोनों क्या है, एक ही आइसोमर है एक दूसरे के, बोल सकते हैं। <clears throat> यहाँ पे देखा जाए क्या है, डाई एथिल ईथर में दो कार्बन, तीन तीन छह हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन। यहाँ भी देखिए दो कार्बन, तीन दो पाँच एक छह हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, तो दोनों में क्या है, सेम एटम प्रेजेंट है, केवल क्या है स्ट्रक्चर चेंज हो गया है, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है। ये दोनों के दोनों दूसरे के आइसोमर हैं, लेकिन इसकी बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, इसकी बॉइलिंग पॉइंट क्या है, कम है। This is due to the hydrogen bonding. तो hydrogen bonding का फैक्टर यहाँ भी वर्क कर रहा है। आइए देखते हैं इसको कैसे यहाँ पे ऐसा हुआ।
तो अगर मैं बात करूं एथेनॉल का, तो एथेनॉल में क्या है, ऑक्सीजन, और इधर क्या है, कोई मान लीजिए सी टू एच फाइव है या C H three C H two, यहां मैं लिख दे रहा हूं C two H five O H, ठीक, यहाँ पे केवल का क्या है, हाइड्रोजन। तो ये हमारे पास क्या है, एक एथेनॉल का मॉलिक्यूल, यहाँ पे वही कंडीशन होगा, इलेक्ट्रॉन खींचेगा, पार्शियल चार्ज डेवलप हुआ। अब अगर दूसरा एथेनॉल का मॉलिक्यूल यहाँ पे आया तो इसके साथ इजीली ये क्या करेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन यहाँ पे कर लेगा। लेकिन अगर मैं यही चीज देखूं कहाँ, ईथर के केस में, जो जिसका मॉलिक्यूलर वेट क्या है इसी के कंपेरेबल है, एकदम सिमिलर मॉलिक्यूलर वेट का अगर ईथर ले लूं तो ईथर में क्या था कि दोनों तरफ एल्किल ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट थे। तो अब यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन जो है वो किससे बॉन्डेड है, कार्बन से, न कि हाइड्रोजन से, क्योंकि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रोनिक, हाइड्रोजन जो है इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम से बॉन्डेड होना चाहिए, तभी क्या करेगा इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम उसके इलेक्ट्रॉन को इजिली अपनी तरफ अप्रोच करेगा, इस पर पॉजिटिव निगेटिव चार्ज डेवलप होगा। लेकिन हमारे यह है क्या कि ये मेथिल ग्रुप वाले कार्बन से ज्वाइंट है ऑक्सीजन, तो यहाँ पे कोई इसी प्रकार का पोलर नेचर जनरेट नहीं हो पाता। अगर दूसरा ईथर का मॉलिक्यूल इसके कॉन्टेक्ट में आएगा तो यहाँ पे क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा। तो ये सारे मॉलिक्यूल क्या है, कनेक्टेड है हाइड्रोजन बॉन्ड से, और ये सारे मॉलिक्यूल में क्या है, केवल और केवल एक तरह का वांडर वाल या वीक अट्रैक्शन हम लोग बोल सकते हैं होता है। तो इसकी बॉइलिंग पॉइंट क्या होगी, कम हो जाएगी, इसकी बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा हो जाएगी। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड में ये वाला फैक्टर क्या होता है, बहुत यूजफुल है, हर जगह पे आने वाला है। बहुत सारा ऑर्गेनिक कंपाउंड में आप लोगों को ये चीज़ देखने को मिलेगा कि hydrogen bonding होने की वजह से बॉइलिंग पॉइंट इसका चेंज हो गया, ठीक। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट हमारा है सॉल्युबिलिटी। तो कहीं ना कहीं देखिए सॉल्युबिलिटी भी हमारा क्या है, एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ठीक है, जो hydrogen bonding पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि lower alcohol are soluble in water because of hydrogen bonding which is take place between the water molecules, water molecule and alcohol molecules. कहने का मतलब जो लोअर एल्कोहल्स हैं वो हाइड्रो वाटर में क्या होते हैं, इजीली डिसॉल्व हो जाते हैं due to the hydrogen bonding. तो यहाँ भी देखिए एक सॉल्युबिलिटी का फैक्टर यहाँ पे आ गया hydrogen bonding को लेकर। जैसे क्या है कि अल्कोहल अल्कोहल के बीच में तो हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन हो ही रहा है। अगर मैं अल्कोहल के मॉलिक्यूल्स को वाटर में क्या करूं, डिसॉल्व कर दूं, जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है, अल्कोहल है आर ओ एच, और वाटर के मॉलिक्यूल में क्या होगा, एच टू ओ।
तो देखिए इसको क्या मिलना चाहिए, इस हाइड्रोजन को चाहिए एक इलेक्ट्रोनिगेटिव ऑक्सीजन अट्रैक्ट करने के लिए, वो चाहे अल्कोहल का हो चाहे वाटर का हो। तो जैसे अल्कोहल अल्कोहल के साथ एच बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहा है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है, वैसे ही क्या करेगा, अल्कोहल को जब वाटर में डिसॉल्व कराएंगे तो उसके साथ भी क्या करता है, वो हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म कर लेता है। तो यहाँ पे पार्शियल चार्ज जो डेवलप होगा, तो ये इंटरेक्शन को क्या बोलेंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड। तो ये वाला मॉलिक्यूल किसका है, तो ये तो है अल्कोहल, ये मॉलिक्यूल हमारा हो गया अल्कोहल का, और ये वाला मॉलिक्यूल है वाटर का। तो जो लोअर अल्कोहल्स होते हैं, लोअर अल्कोहल का मतलब जिसका एल्किल ग्रुप क्या हो, छोटे साइज का हो, जैसे मेथिल हो गया, ठीक, सी सी टू एच फाइव हो गया, एथिल हो गया। तो जितने भी छोटे टाइप के अल्कोहल हैं जिसका मॉलिक्यूलर वेट क्या है, कम है, मेथेनॉल, एथेनॉल, ये सब सारे क्या होते हैं, वाटर में इजीली डिजॉल्व हो जाते हैं। जबकि जैसे जैसे इसका मोलर मास बढ़ेगा, ठीक है, प्रोपिल अल्कोहल, ब्यूटिल अल्कोहल जैसे जैसे बड़े बढ़ेंगे, यानी एल्काइल ग्रुप बढ़ेगा, या मान लीजिए यहाँ पे रिंग आ गया, फिनॉल बन गया, तो क्या होगा कि इसकी सॉल्युबिलिटी धीरे धीरे क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो एक जो हमें यहाँ पे ध्यान देना है कि वाटर अल्कोहल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है, इसीलिए क्या है, इसमें इजीली डिजॉल्व है। कौन से अल्कोहल डिजॉल्व है, जिसका मोलर मास क्या है, स्मॉल है, क्योंकि मोलर मास जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे सॉल्युबिलिटी क्या होती है, डिक्रीज होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक तो एल्काइल ग्रुप है अल्कोहल में, और है हमारे पास क्या, हाइड्रोक्सिल ग्रुप। तो ये वाला ग्रुप तो क्या है, हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है, कौन सा, आर वाला, यानी इसे क्या बोलते हैं, हाइड्रोफोबिक नेचर के ये सब होते हैं। एल्काइल ग्रुप क्या होते हैं, हाइड्रोफोबिक नेचर के, क्योंकि ये सारे क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, कार्बनिक कंपाउंड है, ठीक है। तो ये सारे क्या होते हैं, वाटर में डिजॉल्व जल्दी नहीं होते हैं। अगर इसकी साइज जितनी बड़ी हो जाएगी उतना सॉल्युबिलिटी क्या होगा, घटेगा। ये नहीं चाहते हैं वाटर में डिजॉल्व होना, क्योंकि वाटर क्या है, एक इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, ये क्या है, ऑर्गेनिक नेचर का है, तो इसे बोलते हैं हम लोग हाइड्रोफोबिक, यानी हाइड्रो वाटर से क्या करता है, ये हेट करता है। जबकि ये वाला जो ग्रुप है ये क्या है, हाइड्रोफिलिक नेचर का है, हाइड्रोफिलिक नेचर का ये क्या होता है, ये वाला ग्रुप हमारा क्या होता है, हाइड्रोफिलिक नेचर का होता है। तो इसमें हम लोग दो पार्ट में अगर डिवाइड कर दें तो ये हाइड्रोफिलिक या हाइड्रोफोबिक। तो किसी अल्कोहल में जितने ज़्यादा OH ग्रुप्स होंगे, जैसे मान लीजिए डाईहाइड्रिक अल्कोहल है, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल, जितना ज़्यादा OH होगा उतना ज़्यादा वो वाटर में सॉल्युबल होगा। और किसी अल्कोहल में जितने ज़्यादा आर वाले या एल्काइल ग्रुप जितने बड़े होंगे उतना क्या होगा, वाटर में कम सॉल्युबल होगा। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि जो हमारे स्मॉल अल्कोहल होंगे उसमें इसकी संख्या कम होगी, तो स्मॉल अल्कोहल क्या होगा, ज़्यादा सॉल्युबल होगा। और जितने लार्ज वाले अल्कोहल होंगे, बड़े मोलर मास के वाले अल्कोहल होंगे, उसमें क्या होगा, एल्काइल ग्रुप बढ़ेगा, तो सॉल्युबिलिटी क्या होगी, डिक्रीज करेगी, क्योंकि हाइड्रोफोबिक नेचर क्या होगा उसमें ज़्यादा हो जाएगा। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रहे अल्कोहल के केस में।
Hydrogen bonding in अब देखिए यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दिए हुए हैं जो कि हम लोग पहले ही डिस्कस कर लिए हैं। एग्जांपल जैसे हाइड्रोजन फ्लोराइड में हाइड्रोजन बॉन्ड कैसे बनता है, तो हाइड्रोजन फ्लोराइड में क्या है, एच और एफ इलेक्ट्रॉन को विड्रा करेगा फ्लोरीन अपने तरफ, हाइड्रोजन में पॉजिटिव निगेटिव अट्रैक्शन होगा। तो इस तरह से क्या होता है, ये पूरा चेन बनाता रहता है हाइड्रोजन बॉन्ड का। ठीक, यहाँ पे देख लीजिए डायग्राम दिया हुआ है आप लोगों का। वाटर के अंदर जैसे मैंने इसका एग्जाम्पल पहले ले लिया है, तो वाटर में क्या होता है, इस तरह से हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जो हाइड्रोजन बॉन्ड को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं हमेशा। तो ये डॉटेड लाइन इस तरह से बना सकते हैं, कहने का मतलब डॉटेड लाइन तो पता ही होगा, इस तरह से क्या करते हैं, डैश लाइन द्वारा इसको दिखाते हैं। ठीक, तो ये वाटर के लिए हाइड्रोजन बॉन्ड गिवन है आप लोगों का। अमोनिया में देख लीजिए, ठीक, अमोनिया में क्या होता है, नाइट्रोजन हाइड्रोजन, तो नाइट्रोजन मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव है, पार्शियल निगेटिव पार्शियल पॉजिटिव। दूसरे अमोनिया का हाइड्रोजन इसके कॉन्टेक्ट कॉन्टेक्ट में जब आएगा तो वहां भी क्या होगा, इंटरेक्शन होगा, उसे बोलेंगे हाइड्रोजन बॉन्ड बन गया। तो ये हमारे पास अमोनिया का केस हो गया। फिर देख लेते हैं hydrogen bonding alcohol and carboxylic acid. तो एल्कोहल के केस को हम लोग अभी डिस्कस किए थे। एल्कोहल में क्या होता है, एल्कोहल में ऑक्सीजन वाला हाइड्रोजन और दूसरे एल्कोहल का ऑक्सीजन, तो एक एल्कोहल का हाइड्रोजन दूसरे एल्कोहल के ऑक्सीजन के साथ क्या होता है, इंटरेक्शन होगा। इस इंटरेक्शन को क्या बोल रहे हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड। तो यहाँ पे partial negative partial positive partial negative partial positive इस तरह से चलता रहेगा। तो ये अल्कोहल अल्कोहल के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। तो ये लॉन्ग चेन का फॉर्मेशन अपना होता रहेगा। लेकिन अगर बात करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड के hydrogen bonding की, तो कार्बोक्सिलिक एसिड का मतलब क्या होता है, जिसमें एक कार्बोनिल ग्रुप भी हो और एक एल्कोहल ग्रुप भी हो। तो यहाँ पे देखिए कार्बोक्सिलिक एसिड आप लोगों को दिया हुआ है, जिसका फॉर्मूला होता है R C double bond O O H. तो ये हमारे पास क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, लेकिन इसका जो स्ट्रक्चर होता है कुछ इस शेप में ऐसे रहता है, ये ऐसे लीनियर नहीं रहता है। ये वाले बॉन्ड क्या होते हैं, कुछ इस टाइप के रहते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पे बनाऊँ तो ये कुछ इस तरह का है, R C double bond O O H. तो यहाँ पे देखिए कि ये वाला जो ऑक्सीजन हाइड्रोजन के साथ अटैच है, तो ये इसके पास है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, यहाँ से इलेक्ट्रॉन विड्रा करेगा, पार्शियल चार्जेस यहाँ पे क्या होंगे, डेवलप होंगे। तो ये कार्बोलिक कार्बोक्सिलिक ग्रुप क्या होगा, दूसरे कार्बोक्सिलिक ग्रुप के कांटेक्ट में जब आता है तो वहां पे क्या करता है, डायमराइज जाता है, यानी ये केवल और केवल अब आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएंगे, फिर उसके बाद खत्म हो जाएगा। तो ये वाला कार्बोक्सिलिक एसिड के कॉन्टेक्ट में से दूसरा आया, जैसे ये देखिए बना हुआ है आप लोगों का, यही चीज़ है। यहाँ पे निगेटिव और पॉजिटिव चार्ज। अब दूसरा कार्बोक्सिलिक एसिड आया, इसको थोड़ा सा उल्टा लिख दिया गया है, ठीक। तो इस पर भी क्या होगा, पार्शियल निगेटिव पार्शियल पॉजिटिव और partial negative charge. Oxygen electronegative है कार्बन से, तो यहाँ भी क्या होगा, पार्शियल चार्ज यहाँ भी डेवलप होगा। तो इस ये पोलर हो गया, ये पोलर हो गया, तो यहाँ पे जो इंटरेक्शन हो गया, एक हाइड्रोजन बॉन्ड इसके साथ बना लिया और एक हाइड्रोजन बॉन्ड इसके साथ ये बना लिया। तो कहने का मतलब ये डायमराइज जा रहे हैं, डायमर का फॉर्मेशन कर रहे हैं, क्योंकि अब इसके आगे देखिए सब कुछ ब्लॉक हो गया, क्योंकि यहाँ पे आर आ गया, अब इसके आगे हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ से नहीं बनेगा। तो एल्कोहल के केस में क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड का पूरा चेन बनते जा रहा है आगे तक, ठीक। जैसे यहाँ पे देख लीजिए ये क्या होगा, जुड़ते जाएगा, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, ये ब्लॉक हो गया, ये डायमर बन गया, तो <clears throat> यहीं पर क्या है, खत्म हो गया, इसका हाइड्रोजन बॉन्ड इसके आगे अब नहीं बनेगा, ये बस दो मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल के बीच में फॉर्म हुआ है। स्ट्रेंथ ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड, तो देखिए यहाँ पे जब बात करेंगे स्ट्रेंथ की, तो हम, मैंने शुरू में बताया था कि जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, कोवेलेंट बॉन्ड के जैसा कि इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है या आयनिक बॉन्ड की तरह इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है। ये क्या है, एक तरह का केवल वीक इंट्रैक्शन है जो दो पोलर मॉलिक्यूल्स के बीच में क्या करता है, वर्क करता है। तो यहाँ देख लीजिए, hydrogen bond is a weak bond, the strength of hydrogen bond in between the weak van der Waals forces and strong the covalent bond, ठीक है। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है क्या कि एक ये हमारा बोल सकते हैं कि ये वैन डर वाल फोर्स से थोड़ा सा स्ट्रांग है और कोवेलेंट बॉन्ड से क्या है, वीक है, यानी इन दोनों के क्या है, एक तरह से बोल सकते हैं बीच का इंटरेक्शन है, ठीक। तो ये दिया है ना, in between the van der Waals forces and the strong covalent bond, ठीक है, यानी जो स्ट्रांग कोवेलेंट बॉन्ड है और एक वैन डर वाल अट्रैक्शन है जो कि क्या होता है, बहुत ही वीक होता है और कोवेलेंट बॉन्ड स्ट्रांग है, तो उन दोनों के बीच का ये हाइड्रोजन बॉन्ड है, यानी वैन डर वाल से स्ट्रांग, कोवेलेंट बॉन्ड से वीक। अब देखिए नेक्स्ट दिया हुआ है, the dissociation energy of hydrogen bond is depends upon the attraction of shared pair of electron and hence the electronegativity of atom. तो कहने का मतलब जितना स्ट्रांग हाइड्रोजन बॉन्ड होगा उसको डिसोसिएट करने में उतनी ज़्यादा एनर्जी खर्च होगी। तो स्ट्रांग हाइड्रोजन बॉन्ड तुम्हारा फ्लोरीन वाले केस में बन रहा था, तो यहाँ पे वही दिया हुआ है आप लोगों का, हाइड्रोजन बॉन्ड का जो स्ट्रेंथ होता है वो डिपेंड करता है किस पे, इंट्रैक्शन पे, या तो कितने अच्छे से शेयर्ड पेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या हो एक दूसरे को, ठीक है, अट्रैक्ट किए हुए हैं। तो जिसकी जो डिसोसिएशन एनर्जी होगी हाइड्रोजन बॉन्ड की वो डिपेंड कहाँ करती है, attraction of shared paired electron and electronegativity of atom. जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी होगा, जैसे अगर हम लोग बात करें कि वाटर मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है, अमोनिया मॉलिक्यूल में नाइट्रोजन क्या है, इलेक्ट्रोनिगेटिव कम है, तो नाइट्रोजन वाले केस में जो हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा वो वीक होगा, ऑक्सीजन वाले में ज़्यादा बनेगा, तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी पे डिपेंड करता है।
तो आइए अब देखते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड कितने टाइप्स के होते हैं। तो यहाँ देखिए दो तरह के हाइड्रोजन बॉन्ड हैं। पहला एक होता है हमारा इंटरमॉलिक्यूलर hydrogen bonding, एक होता है इंट्रामॉलिक्यूलर hydrogen bonding. तो यहाँ ध्यान दीजिएगा ये क्या है, इंटरमॉलिक्यूलर, यानी दो मॉलिक्यूल के बीच में, जो अभी तक हम लोग पढ़ते आए हैं वो सभी के सभी क्या थे, इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड थे, यानी दो मॉलिक्यूल के बीच में बन रहा था। और एक हाइड्रोजन बॉन्ड हमारा क्या होता है, अलग टाइप का होता है, जो क्या होता है किसी एक ही मॉलिक्यूल के अंदर बन जाता है, यानी मॉलिक्यूल एक ही रहेगा लेकिन उसमें हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेगा, वही मॉलिक्यूल के एटम ही आपस में क्या करेंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेते हैं, तो उसे बोलते हैं इंट्रामॉलिक्यूलर hydrogen bonding. तो पहले आइए देख लेते हैं इंटरमॉलिक्यूलर hydrogen bonding क्या होती है। तो जैसे एग्जांपल तो बहुत सारे इसके पहले ही हो चुके थे। वाटर का केस है तो सबसे अच्छा एग्जांपल है वाटर में देख लीजिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, वाटर के मॉलिक्यूल्स में हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच में जो बॉन्डिंग है वो क्या है, in intramolecular bond hydrogen, sorry intermolecular hydrogen bonding है। इंटर का मतलब क्या होता है, दो मॉलिक्यूल के बीच में बन रहा है। तो ये एग्जांपल जितने भी हम लोग पहले एग्जांपल पढ़े हुए हैं, एच एफ का, वाटर का, अमोनिया का, अल्कोहल का, कार्बोक्सिलिक एसिड का, वो सभी के सभी क्या थे, इंटरमॉलिक्यूलर hydrogen bonding ही था। यहाँ पे तो कुछ खास बताने वाला चीज है नहीं। लेकिन जो बात आती है इंट्रामॉलिक्यूलर hydrogen bonding की, तो देखिए यहाँ पे गिवन है इसका एक एग्जाम्पल। तो इंट्रामॉलिक्यूलर hydrogen bonding क्या होता है, किसी मॉलिक्यूल के अंदर ही हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाता है। जैसे आप लोगों का यहाँ पे दिया हुआ है, ये जो मॉलिक्यूल है इसका नाम है, देखिए यहाँ पे क्या है कि OH ग्रुप लगा हुआ है एक, जिसे क्या बोलते हैं हम लोग, फिनॉल। जब बेंजीन रिंग के साथ क्या हो, OH ग्रुप अटैच हो, उसे बोलते हैं फिनॉल है ये पूरा कंपाउंड। ऑर्गेनिक में हम लोग इसको पढ़ेंगे। ऑक्सीजन के पास क्या होता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ अट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से इस पर क्या होता है, पार्शियल निगेटिव, इस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, ठीक। लेकिन अगर फिनॉल में क्या हो, कोई आ, ऐसा ग्रुप जुड़ जाए जो क्या हो, इलेक्ट्रॉन विड्राइंग नेचर का हो, जैसे हम लोग NO2 group अगर इसको जोड़ देते हैं इसके आर्थो पोजीशन पे, ठीक है, हमको पता होगा बेंजीन रिंग में ये वाला पोजीशन, ये वाला पोजीशन आर्थो होता है, ये दोनों पोजीशन मेटा और ये नीचे वाला पोजीशन पैरा होता है। तो अगर मैं आर्थो पोजीशन पे एक जोड़ दूं NO2 group, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा कि आर्थो पोजीशन पे NO2 group इसमें आ गया इस बेंजीन रिंग में। तो होता क्या है कि ऑक्सीजन के पास क्या है, निगेटिव चार्ज है, हाइड्रोजन के पास क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, तो ये आपस में क्या करते हैं, इंटरेक्ट करने लगते हैं। अब इसी इंटरेक्शन को बोलते हैं कि हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया। तो ये मॉलिक्यूल क्या कर रहा है, आपस में ही हाइड्रोजन बॉन्ड बना ले रहा है। तो यहाँ पे क्या फॉर्म हो गया, हाइड्रोजन बॉन्ड। इसी मॉलिक्यूल के अंदर ही हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया। इस मॉलिक्यूल का नाम क्या है, इसे हम लोग बोलेंगे आर्थोनाइट्रोफिनॉल, आर्थो नाइट्रोफिनॉल, ठीक, क्योंकि आर्थो पोजीशन में क्या है, नाइट्रो ग्रुप लगा हुआ है, तो इसका नाम हो गया आर्थो नाइट्रोफिनॉल, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ये क्या है, इन, ठीक है, intramolecular H bond, hydrogen bonding, ठीक है। तो ये किसी मॉलिक्यूल के अंदर ही फॉर्म हो गया। तो ये हमारा क्या था, hydrogen bonding से रिलेटेड पूरा डिस्कशन। अब इसके अलावा यहाँ पे कुछ और कुछ बचा ही नहीं है खास। अगर इतना चीज़ अगर पढ़ लेंगे तो hydrogen bonding को हम लोग अच्छे से पूरी तरह समझ सकते हैं। इसका यूज़ क्या है, इसके फैक्टर कौन-कौन से हैं, इसके टाइप क्या होते हैं, ये कहाँ कहाँ अभी आने वाला है। तो आगे हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे नया यूनिट। तो ये तुम्हारा यूनिट भी समाप्त होता है यहीं पे। इसी के साथ वीडियो को भी समाप्त करते हैं। धन्यवाद।